नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल BED EXAM पे। जी हाँ दोस्तों, आज बात करेंगे हम लोग Childhood and Growing Up से। और ये आपके क्वेश्चंस नहीं है, क्वेश्चन तो मैंने आपको पहले ही ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए हैं। इसमें आपके आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस आते हैं उनके मैंने आंसर लिखे हैं। ये आपको दोनों ही लैंग्वेज में मिल जाएंगे, हिंदी और इंग्लिश। तो अभी तक जो मेरे दोस्त शिकायत कर रहे थे कि सर सिर्फ आप हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए वीडियो बना रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है साथियों, आपके लिए भी बनाता हूँ, परंतु समय थोड़ा कम हो पाता है, इस वजह से इंग्लिश नोट्स को वीडियो में कन्वर्ट करके आप तक पहुँचाना थोड़ा मुश्किल हो पा रहा है मुझे, इस वजह से नहीं। इसीलिए मैंने कोशिश की इसी वीडियो में आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों सॉल्यूशन दिया है ताकि आपको थोड़ी सहूलियत हो जाए। तो उम्मीद करता हूँ ये मेरा जो प्रयास है आपको अच्छा लगेगा। और आइए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इसी तरह से आगे जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं मैं उनको सॉल्व कर कर आप तक पहुँचाने का प्रयास करता रहूँगा। और इस दिशा में अगर आपको मेरा प्रयास अच्छा लगता है तो सबसे पहले तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है साथियों, और उसके साथ ही साथ जब भी वीडियो देखने के बाद आपका ख्याल बने, आपका मन लगे तो वीडियो को लाइक भी कर दिया करिए। चलिए आगे बढ़ लेते हैं, एक क्वेश्चन ले लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है role of teacher in growth and development of child, यानी बच्चे के वृद्धि और विकास में शिक्षक की भूमिका। अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इसे आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं। मैंने कुछ पॉइंट यहाँ पे लिखे हैं, आप इनको भी देख सकते हैं। तो देखिए इंग्लिश में जो भी मेरे साथी हैं आपके लिए कंटेंट रेडी है साथियों, तो प्लीज़ आप खुद से देख लीजिए इन कंटेंट्स को, और मैं हिंदी में पढ़ता हुआ चलता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप इस बात को थोड़ा समझ सकेंगे कि एक साथ लगातार दोनों भाषाओं में अगर बताऊँ तो थोड़ा वीडियो लेंदी हो जाता है। तो देखते हुए चलते हैं हम लोग। शिक्षक ज्ञान प्रदान करके और ज्ञान प्राप्त करने के माध्यम से उनका मार्गदर्शन करके छात्रों की मदद करता है। यानी कि देखिए, शिक्षक ज्ञान प्रदाता, एक तो होता है शिक्षक क्या होता है हमारे लिए, ज्ञान प्रदाता होता है, और बच्चों के बारे में ज्ञान प्राप्त करके, मतलब आप दोनों चीज़ों को समझिएगा कि ज्ञान प्रदान करके, ज्ञान प्रदान करके मतलब कि पहले तो आपको सब्जेक्ट के बारे में, विषय के बारे में बताता है वो शिक्षक, और उसके बाद आपके बारे में, आपके व्यक्तित्व के बारे में समझकर, यानी कि बच्चे के बारे में सब कुछ समझकर, उसके मनोविज्ञान के बारे में समझकर आपको एक सही और उचित मार्गदर्शन देता है, जिससे कि आपका शैक्षणिक, मनोवैज्ञानिक, संवेगात्मक यानी कि इमोशनल, एजुकेशनल, सोशल, हर तरह का डेवलपमेंट संभव हो पाता है। अगले पॉइंट को देख लेते हैं, शारीरिक और शैक्षिक वृद्धि के विकास के लिए पर्याप्त वातावरण प्रदान करना। अब देखिए शारीरिक और शैक्षिक, जैसा कि मैंने आपको बताया कि बच्चे की मानसिकता को अगर एक बार शिक्षक समझ लेता है, अपने क्लास में, अपने वर्ग में जो बच्चे बैठे हैं, अगर उनके बारे में शिक्षक को भली भांति पता है तो वो उनके अनुसार जो है शिक्षण सामग्री तैयार करते हैं, यानी कि एजुकेशनल रिसोर्सेज जमा करते हैं। साथ ही साथ कौन सी सबसे बेस्ट टेक्निक होगी, कौन सा सबसे बेहतरीन तरीका होगा जिससे बच्चे समझ सकें और उनको जो है, जो उनकी मेंटल स्थिति है, यानी कि जो उनको चीज़ों को समझने में कौन सा तरीका सबसे उपयुक्त है, उस तरह से वो शिक्षण को आगे बढ़ाते हैं। तो उससे फ़ायदा क्या होता है कि बच्चों की शैक्षिक वृद्धि होती है। साथ ही साथ एक कुशल शिक्षक क्या करता है, बच्चे के शारीरिक विकास के लिए भी ऐसे अवसर प्रदान करता है। उदाहरण के लिए खेल को प्रोत्साहित करना, व्यक्तित्व को प्रोत्साहित करने के लिए भाषण, वाद विवाद जो प्रतियोगिताएं हों उसमें बच्चों को शामिल करना या उसके लिए प्रोत्साहित करना, कला से संबंधित जो क्रियाएं होती हैं, बहुत सारी एक्टिविटी होती है जैसे पेंटिंग, म्यूजिक, आपके राइटिंग, बहुत सारी चीज़ें हैं, उसके लिए बच्चों को प्रोत्साहित करना। तीसरा पॉइंट है, शिक्षक पहला व्यक्ति होता है जिसे बच्चा स्कूल में अपने सामाजिक कौशल सीखता है। जी हाँ दोस्तों, हम जब स्कूल जाते हैं तो शिक्षक ही हमारे लिए एक आदर्श व्यक्ति होता है और हमेशा ही होते हैं खैर, लेकिन जब पहली बार मुलाकात करते हैं तो शिक्षक के रूप में हमें एक ऐसा साथी, एक ऐसा आदर्श व्यक्ति मिल जाता है जो हमें समाज में रहने के सारे तौर तरीके सिखाता है अपने व्यक्तित्व के द्वारा, अपने आचरण के द्वारा, यानी कि अपने बिहेवियर से हमें बच्चों को एक, एक मॉडल पेश करता है, एक मॉडल जिसे देखकर बच्चे भी सीखते हैं कि यार हमारे टीचर अगर ऐसा व्यवहार करते हैं, ऐसे बोलते हैं, ऐसे लोगों के साथ मिलते हैं तो हमें भी ऐसा ही व्यवहार करना चाहिए, क्योंकि अगर शिक्षक ऐसा कर रहा है मतलब वो सही तरीका है। तो एक आप समझ सकते हैं कि एक सामाजिक विकास के लिए जो एक आधारभूत और एक मॉडल के रूप में शिक्षक कार्य करता है, जो अपने आप में बच्चों को एक सही दिशा में आगे बढ़ने में मदद करता है। आखिरी प्रश्न देख लेते हैं, छात्र के साथ व्यक्तिगत रूप से जुड़ना। अब देखिए, छात्रों को समझने के लिए टीचर को मनोवैज्ञानिक रूप से बच्चों के साथ जुड़ना पड़ता है और जब एक बार छात्र के साथ, बच्चे के साथ जुड़ जाते हैं तो उनकी कमियों, उनकी समस्याओं से हम अच्छे से अवगत हो पाते हैं और फिर उन्हें उसके अनुसार जो है सही परामर्श, सही निर्देश देकर उनके विकास को हम लोग आगे बढ़ाते हैं, उसके विकास में हम मदद कर पाते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको ठीक से समझ में आ गए होंगे और इनके पीडीएफ भी मैं आपको उपलब्ध करा दूंगा, बिल्कुल भी परेशान ना हो। चलिए अगले प्रश्न को चलते हैं। ये भी वर्ष 2016 का ही प्रश्न है, आपने देखा ही होगा, एस्पेक्ट्स ऑफ डेवलपमेंट। देखिए दोस्तों, इन क्वेश्चन को डिटेल में भी आपको मैं बता दूंगा आगे, लेकिन अभी फिलहाल मैंने यहाँ पे लिखा है, उसको आप देख लीजिए। तो एस्पेक्ट्स ऑफ डेवलपमेंट यानी कि विकास के पक्ष क्या क्या हैं। तो बालक के व्यवहार में होने वाले परिवर्तनों के आधार पर विकास के अग्रलिखित पक्षों में विभक्त, यानी कि विकास के स्टेजेस को जो है ना, आपके जो पक्ष होते हैं, मतलब स्टेज अलग होता है। स्टेज का मतलब होता है क्रम, आप समझिए यहाँ पे पक्ष बोला गया मतलब प्रकार, एक तरह से समझिए। जैसे बोलते हैं ना कि आपके व्यक्तित्व के कितने पक्ष हैं, तो आपके व्यक्तित्व का स्टेज नहीं होता, आपके व्यक्तित्व का पक्ष होता है। यानी कि कभी आप गुस्से में होते हैं, ये आपका गुस्सैल स्वरूप है, गुस्सैल पक्ष है। कभी आप लोगों के साथ बहुत सहानुभूतिपूर्ण, बहुत ही शालीनता से आ, काम करते हैं, बात करते हैं, तो ये आपका दूसरा पक्ष है। तो ये जो एक ही चीज़ के अलग-अलग जो प्रारूप होते हैं उन्हें पक्ष कहते हैं, और वही हम यहाँ पे देख रहे हैं। तो विकास के लिए भी हम यहाँ पर पक्ष को देख रहे हैं और आइए देखते हैं, समझते हैं। तो पहला पक्ष है शारीरिक विकास का, यानी कि फिजिकल डेवलपमेंट का। तो विकास में जो पहला एक तत्व होता है, जो हम बोल सकते हैं घटक या फिर पक्ष, वो है हमारा शारीरिक विकास, कि शारीरिक विकास भी विकास का एक अभिन्न हिस्सा है। दूसरा है आपका मानसिक विकास। व्यक्ति के अंदर केवल अगर शारीरिक विकास हो रहा है, लंबाई चौड़ाई वजन बढ़ रहा है, समय के साथ उसका शारीरिक विकास हो रहा है, लेकिन अगर वो बौद्धिक रूप से मानसिक रूप से उसका विकास नहीं हो रहा, अगर उसकी मानसिक क्षमताओं का विकास नहीं हो रहा, तो यानी कि वो मानसिक पक्ष में कमजोर है। तो मानसिक पक्ष का भी विकास होना चाहिए अगर आपको विकास को सही तरह से मापना है तो। तीसरा पक्ष होता है मनोसामाजिक, माफ करिएगा, सामाजिक विकास, यानी कि सोशल डेवलपमेंट। अगर आप शैक्षणिक रूप से अच्छे हैं, आपने बहुत अच्छी पढ़ाई करी है, सारी चीज़ें आप अच्छा कर रहे हैं, आप अव्वल आते हैं, अपने क्लास में बेस्ट हैं, एजुकेशन में काफ़ी आगे बढ़ गए हैं, आप अगर एजुकेशन अच्छा कर रहे हैं इसका मतलब आप मानसिक रूप से भी काफ़ी अच्छे होंगे। अगर आप इन दोनों पक्षों में आगे बढ़ गए, लेकिन अगर आप सामाजिक रूप से कटे हुए हैं, आपका सामाजिक रूप से जो लोगों के साथ जुड़ाव कम है, या सामाजिक नियमों को आप नहीं मानते, या सामाजिक रूप से जिस तरह से व्यवहार करना चाहिए अगर आप पर्याप्त रूप से वैसा नहीं कर पाते हैं, तो कहीं ना कहीं आपके अंदर सामाजिक विकास की कमी है, जो कि हमारे स्कूल के दौरान, कॉलेज के दौरान या फिर काम करने के दौरान, यानी कि कार्यस्थल पर इन सारी चीज़ों का विकास होता है, तो कहीं ना कहीं आपकी वो कमी रह जाती है। तो इसलिए हमारा एक महत्वपूर्ण पक्ष क्या होता है जो विकास का, वो होता है हमारा सामाजिक विकास। अगला पक्ष है संवेगात्मक विकास, जिसे हम लोग इमोशनल डेवलपमेंट भी बोलते हैं, यानी कि मनोवैज्ञानिक रूप से हमें, मतलब सॉरी माफ़ करिएगा, इमोशनल रूप से, संवेगात्मक रूप से हमें जो है विकसित हो जाना चाहिए समय के साथ। जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, जैसे जैसे हम शिक्षा प्राप्त करते हैं, लोगों से मिलते हैं सामाजिक रूप से, यानी कि जैसे जैसे ये एक दो तीन, ये तीन स्टेज हम लोग पार करते चले जाते हैं, हर एक स्टेज जो है हमारा ग्रो करता हुआ चलता है। तो संवेगात्मक विकास की बात करें तो संवेगात्मक विकास का मतलब कि आपको अपने संवेगों के ऊपर नियंत्रण है, आपको पता है कि किस समय मुझे किस तरह से व्यवहार करना है। ऐसा नहीं है कि आप कभी भी गुस्सा कर देते हैं, कभी भी आप हंसने लगते हैं, कभी भी किसी प्रकार का व्यवहार शुरू कर देते हैं। अगर आप अपने इमोशंस के ऊपर नियंत्रण रख पा रहे हैं, ज़रूरत के हिसाब से व्यवहार कर पाते हैं, अपने इमोशन को शो करते हैं, मतलब एक आपकी संवेगात्मक रूप से आप जो है विकसित हो चुके हैं। नैतिक विकास, मोरल डेवलपमेंट, ये बहुत ही महत्वपूर्ण घटक होता है किसी भी समाज के विकास, राष्ट्र के विकास के लिए, साथ ही साथ आपके खुद के व्यक्तित्व के लिए भी और खुद के विकास के लिए भी। अगर आपके अंदर गलत चीज़ें हैं, गलत धारणाएं, नकारात्मक सोच है समाज के प्रति, अपने प्रति, अगर इस तरह की चीज़ें होंगी, आप जो चीज़ें मान्य हैं समाज में अगर उन नियमों का पालन नहीं करते तो कहीं ना कहीं आप जो अपनी जिम्मेदारियां हैं एक शिक्षित व्यक्ति के रूप में, एक समझदार व्यक्ति के रूप में, आप उसका पालन नहीं करते, यानी कि आप जो है मोरल रूप से उन जिम्मेदारियों का निर्वाह नहीं करते, यानी कि कहीं ना कहीं आपका मोरल डेवलपमेंट कम हुआ। तो मोरल डेवलपमेंट के लिए शिक्षा एक बहुत ही बड़ा साधन है। परिवार और समाज से भी हमारा मोरल डेवलपमेंट होता है, यानी कि नैतिक विकास होता है। नैतिक विकास के अंदर सच्चाई, अहिंसा, देश प्रेम, भाईचारा, समाज में अपना योगदान करना, अपनी संस्कृति का सम्मान करना, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगले क्वेश्चन को ले लेते हैं, प्रश्न संख्या तीन।
कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फिजिकल डेवलपमेंट यानी कि शारीरिक विकास के लक्षण। अब देखते हैं हम लोग शारीरिक विकास के यहाँ पे, तो अब देखेंगे हम लोग शारीरिक विकास के लक्षण। ये दोनों ही क्वेश्चन आपके जो क्वेश्चन मैंने अभी लिखा है आपका हिंदी में भी है, नीचे है तो स्क्रॉल करके आप देख लेंगे। पहले समझ लेते, देखिए कोई भी क्वेश्चन है इसको अच्छे से समझना में जरूरी होता है। तो शारीरिक विकास मतलब आपके जो बाह्य चीज़ें हैं, यानी कि जो जो चीज़ें आप देख सकते हैं वो शरीर से जुड़ी हुई जिनका विकास होना है उसके बारे में आप पूछा जा रहा है। तो फिजिकल डेवलपमेंट यहाँ पे भी आप समझ सकते हैं, physical development refers to the bodily changes including growth in height, weight, improved fine motor skill. तो ये सारी चीज़ें आपके अंदर जब होती हैं, यानी कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप देखें, हाँ ये मैंने, माफ़ करिएगा, मैंने ये दो जानबूझकर यहाँ पर लिखा हुआ है ताकि मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछ सकूँ। आप मुझे ये बताइए दोस्तों, ये दो उत्तर हैं, एक ही है, ये यहाँ तक पूरा हो गया उत्तर और यहाँ भी पूरा उत्तर हो गया। अब आप मुझे बताइए, एक एक एग्जामिनर के रूप में, एक कॉपी चेकर के रूप में, एग्जामिनर इवैल्यूएटर के रूप में जो है, आप मुझे बताइए ये उत्तर आपको देखने में या ज़्यादा अच्छा लग रहा है या ये? ज़रूर आपको ये बेहतर लग रहा होगा, क्योंकि इसको पढ़ने में भी आपका समय कम जाएगा और इसमें सारी चीज़ें, जैसे मैंने बोला कि फिजिकल डेवलपमेंट की जो लक्षण है तो वो क्या होते हैं, आपका growth in height in weight, पहला पॉइंट आपको मिल गया। इंप्रूव्ड फाइन मोटर स्किल मतलब कि आपके हाथ पांव सही तरीके से काम कर रहे हैं, आप बहुत ही मतलब आपका संतुलन बहुत ही अच्छा है, बारीक से बारीक काम बहुत संतुलन के साथ आप कर सकते हैं। तो इस तरह के अगर आपके शरीर में विकास हो चुका है, आपके हैंड आई कोऑर्डिनेशन मतलब आंख और हाथ का, जैसे कि आप देखते हैं क्रिकेट खेलते हुए तो बॉल इतनी हवा में होती है लेकिन आप सही जगह पहुंच जाते हैं, तो हैंड आई कोऑर्डिनेशन, इस तरह की चीज़ों का अगर आपके यहाँ विकास हुआ, आप एक पैर पे चल पाते हैं यानी बैलेंस्ड पोस्चर, तो इस तरह की अगर चीज़ें आपके शरीर में आप चीज़ों को कर पाते हैं मतलब आपका सही शारीरिक विकास हो रहा है। Biological maturity in the different parts of the body, शरीर के अंदर या शरीर के बाहर समय के साथ, अवस्था के उम्र बढ़ने के साथ जो विकास होना चाहिए अगर वो हो रहा है तो आपका विकास जो है सही हो रहा है, यानी कि शारीरिक विकास की ये लक्षण है। Toughness in bone and strong body, समय के साथ आपकी हड्डियां मजबूत, गठीली और काफ़ी सख्त हो जाती हैं, साथ ही साथ इससे आपकी जो पूरी बॉडी होती है वो स्ट्रांग हो जाती है, मजबूत हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें। अब आप दोनों ही क्वेश्चन को देख लीजिए, इन दोनों क्वेश्चन को अगर मैं लिखता हूँ तो एग्जामिनर इसमें आपको बिना कुछ समय गंवाए दो अंक आपको आराम से दे देगा, जबकि इस क्वेश्चन में आपको एक भी मिल सकता है और आपको शायद डेढ़ अंक भी मिल सकता है। तो आप समझ सकते हैं कि प्रश्न को आपको इस तरह से कुछ लिखना है कि जिससे सामने वाले को आंसर देने में, आपके क्वेश्चन को चेक करने में आसानी हो। तो हमेशा क्वेश्चन को लिखने की कोशिश करें। मैंने जानबूझ के दोनों क्वेश्चन लिखे थे, यहाँ तक एक ही क्वेश्चन है, ये आप ये लिखें, आप ऐसे भी लिख सकते हैं, आप ऐसे भी लिख सकते हैं, बट ये क्वेश्चन का सही लिखने का तरीका है। तो आप देख सकते हैं। चलिए हिंदी में भी देख लेते हैं, आपको दिखा देता हूँ, आप देख लीजिए यहाँ पे कि भाई शारीरिक विकास में ऊंचाई, वजन, बेहतर मोटर कौशल, हाथ आंख का समन्वय, संतुलित मुद्रा, शरीर के विभिन्न भागों में जैविक परिपक्वता और हड्डियों का मजबूत होना और शरीर का मजबूत होना, ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं। तो ये पॉइंट्स आपको इसी तरह से लिखने एग्जाम में दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, माफ़ करिएगा स्क्रैच हो गया, ओहो।
अगला प्रश्न ले लेते हैं कंपोनेंट्स ऑफ लैंग्वेज, भाषा के घटक। तो यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे कि देखिए इंग्लिश में बता देता हूँ ब्रीफली, मैं आगे बढ़ता हूँ कि हर एक लैंग्वेज के अपने कुछ नियम होते हैं और उन नियम के अनुसार ही भाषा का विकास होता है, ताकि जो हम लोग एक अर्थपूर्ण शब्द उच्चारण कर पाएँ, अर्थपूर्ण शब्दों के द्वारा हम लोग आपस में कम्युनिकेशन कर पाएँ। तो जो मुख्य घटक होते हैं, मुख्य पार्ट होते हैं फोनोलॉजी, मॉर्फोलॉजी, सीमेंटिक, सिंटैक्स और प्रैग्मेटिक। आइए हिंदी में देख लेते हैं इसको। देखिए ध्वनि विज्ञान, तो पहला भाग होता है भाषा के मुख्य घटकों में से आपका देखेंगे ध्वनि विज्ञान। ध्वनि विज्ञान का मतलब होता है ध्वनि की मूल इकाइयाँ जिनका उपयोग भाषा की बोलने के लिए किया जाता है। आप समझ रहे हैं ध्वनि विज्ञान के अंतर्गत हम किन चीज़ों का अध्ययन करते हैं। ध्वनि की मूल इकाइयाँ जैसे क ख ग घ अ आ इ ई ऐसी चीज़ों के, तो इनके बारे में जो हम लोग पढ़ते हैं, जैसे कि व्याकरण पढ़ते हैं, उसके बारे में हम लोग बात करें तो वह ध्वनि विज्ञान पहला जो आपका घटक है वो क्या है, ध्वनि विज्ञान। दूसरा क्या है, रूप विज्ञान। रूप विज्ञान का मतलब होता है दोस्तों कि आकृति विज्ञान से तात्पर्य उस नियम से है जिसका अनुसार ध्वनि से अर्थपूर्ण शब्दों का निर्माण किया जाता है। अर्थात कि जैसे हम लोग बोलते हैं ना बी ए डी बैड, कमल कमल, तो जब भी हम लोग कमल या जिस तरह से बी ए डी बैड लिख रहे हैं तो ये क्या बी ए डी, इन तीनों को जोड़कर हम लोग इस तरह से बैड बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हमारे क्या एक नियम के अनुसार हैं। आप ए बी डी बोल के बैड नहीं बोल सकते। तो ध्वनि और जो वर्ण है उनको सही तरीके में रखने का एक जो नियम होता है उसे बोलते हैं रूप विज्ञान। अर्थ विज्ञान, शब्दार्थ विज्ञान, शब्दों और वाक्यों में व्यक्त अर्थ को संदर्भित करता है, जैसे कि कुत्ता, बिल्ली। अब जो शब्द हम बोल रहे हैं उसका क्या अर्थ निहित है, मतलब जो वर्ड हम लोग बोल रहे हैं उसका मीनिंग क्या होता है, वो विज्ञान। तो आप समझ गए, आपको यहाँ पे लिखना अर्थ विज्ञान। तो पहला भाग है हमारा क्या, ध्वनि विज्ञान। दूसरा रूप विज्ञान। रूप विज्ञान का मतलब कि वर्ड से, मतलब अक्षरों से वर्ड कैसे बन रहा है और उन वर्ड से सेंटेंस कैसे बन रहा है। तो रूप का मतलब, आकृति का मतलब ये हो गया कि स्ट्रक्चर कैसे करते हैं हम किसी सेंटेंस को, किसी भाषा को, छोटे छोटे इकाइयों से। अर्थ विज्ञान का मतलब कि जो शब्द हम बोल रहे हैं जिन क्रम में, जैसे कि मान के चलिए ध्वनियों को हम सही क्रम में रखते हैं तो उससे क्या अर्थ निकलता है, तो अर्थ विज्ञान का मतलब ये हो गया। वाक्य विन्यास, विन्यास उन नियमों को संदर्भित करता है जो निर्दिष्ट करते हैं कि सार्थक वाक्यांशों और वाक्यों को बनाने के लिए शब्द को कैसे जोड़ा जाए। उपयोगितावाद, व्यवहारिकता का अर्थ है कि प्रभावी ढंग से संवाद करने के लिए भाषा ज्ञान का कैसे उपयोग किया जा सकता है। तो उपयोगितावाद, जिसको कि हम लोगों ने प्रैग्मेटिक्स बोला है इंग्लिश में, तो आप समझ गए यहाँ पे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन के लिए। बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है ये यहाँ पे कि role of punishment and reward in moral development, यानी कि नैतिक विकास में दंड और पुरस्कार की भूमिका। तो आप देखिए यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि ये क्या है, हमारे घरों में पालन पोषण और बाल विकास के दौरान, माफ़ करिएगा, पालन पोषण और बाल विकास के दौरान एक बुनियादी साधनों में से एक है। मतलब एक माता पिता की के हाथ में एक ऐसा औजार है जिसके माध्यम से वो बच्चों को सही दिशा में आगे बढ़ाते हैं, उनको सही गलत की पहचान करवाते हैं। आइए इसको पढ़ते हैं, आप खुद ही समझ जाएंगे। पालन पोषण और बाल विकास के बुनियादी साधनों में से एक अच्छे व्यवहार पर पुरस्कृत करना और बुरे व्यवहार पर दंड देना। जी हाँ दोस्तों, अच्छे व्यवहार पर पुरस्कृत करना और बुरे व्यवहार पर दंड देना। हर माता पिता की दिनचर्या ये हर घर में होता है, हर एक व्यक्ति के जीवन के बचपन का हिस्सा होता है। तो जब हम गलती करते हैं, माता पिता हमें डांटते हैं, फटकारते हैं, अच्छा काम करते हैं, प्रोत्साहित करते हैं। पुरस्कार और दंड की संयुक्त शक्ति हमारे व्यक्तित्व, नैतिकता, आत्मविश्वास और वयस्क रूप में आत्मसम्मान के अधिकांश हिस्से को एक अच्छे नैतिक आचरण की ओर लेके जाती है। मतलब आप समझिएगा कि हम जब दंड दिया जाता है या पुरस्कार दिया जाता है, ये दोनों एक साथ चलती हैं, दंड और पुरस्कार। कुछ चीज़ों के लिए हमें डांटा जाता है, कुछ चीज़ों के लिए हमें प्रोत्साहित किया जाता है। ये दोनों जब समान रूप से हमारे ऊपर काम करते हैं, ये दोनों पुरस्कार और दंड की प्रक्रिया, तो इससे हम एक सही दिशा में चलते हैं, जिससे हमारे अंदर जो है नैतिकता का विकास होता है, अच्छे मोरल बिहेवियर्स का हमारे अंदर होता है, हम जो आत्मविश्वास भी लाते हैं, नैतिक जो व्यवहार होते हैं उनको सीखते हैं। तो इस तरह की चीज़ें जो एक वयस्क के रूप में, एक सामाजिक प्राणी के रूप में हमें चाहिए, वो सारी चीज़ें जो है हम लोग हैं दंड और पुरस्कार के माध्यम से सीख पाते हैं। तो ये आप यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे यहाँ पे लिख सकते हैं। Write two definitions of emotion, दो डेफिनेशन लिखना है तो आप कोई भी यहाँ से लिख सकते हैं। देखिए टू डेफिनेशंस ऑफ संवेग की दो परिभाषाएं आपको लिखनी है, तो आप कोई भी, ये दोनों ही फेमस हैं, आप यहाँ लिखें according to Jersfeld the term emotion denotes a state of being moved, stirred up और aroused in the same way. अगर आर एस वुडवर्थ की बात करें हम लोग, यहाँ पे देख लेते हैं, तो stirred up state of body and mind. अब इसको हिंदी में समझ लेते हैं दोस्तों, दो लिखना है आप, मैंने तीन दिए हैं आपके लिए ताकि आप इनमें से कोई भी लिख सकें। तो देखिए आपको जब दो नंबर के प्रश्न पूछे जाएं आपको इतना ही लिखना है। तो जर्सफील्ड के अनुसार संवेग की परिभाषा किसी प्रकार के आवेश में आना, माफ़ करिएगा, किसी प्रकार के आवेश में आना, भड़क उठने तथा उत्तेजित हो जाने की अवस्था को संवेग कहते हैं। इसके अलावा भी देखते हैं हम लोग, रॉस के अनुसार संवेग की परिभाषा संवेग चेतना की वह अवस्था है जिसमें रागात्मक तत्व की प्रधानता होती है। वुडवर्थ के अनुसार संवेग की परिभाषा संवेग व्यक्ति को उत्तेजित, संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है। मतलब आप जब एक्साइटेड हो, आपको गुस्सा आ रहा है, आप बहुत ज़्यादा खुश हैं, आप बहुत ज़्यादा दुखी हैं, ऐसा कोई भी स्थिति जब आप बहुत ज़्यादा, मतलब आपके अंदर जो है उत्तेजना है किसी भी कारणवश, तो वो स्थिति आपकी क्या कहलाती है, इमोशन। इमोशन हर तरह के होते हैं आपके, अच्छे और बुरे, तो वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। ये दो परिभाषाएं आपको लिखने से ज़्यादा कुछ भी नहीं लिखना है। सोशल एंड कल्चरल लैग, देखिए दोस्तों मैं बताता हूँ, मैं इसको डेफिनेशन अभी आप खुद इसको लिख सकते हैं, क्या लिखना है मैं समझाता हूँ आपको कि पिछले कुछ दशकों में आप बोलें, पिछली एक शताब्दी में, पिछले सौ सालों में जब से औद्योगिक क्रांति हुई है, उससे पूरे विश्व में क्या हुआ है, तकनीक का विकास हुआ है, लोगों के जीवन स्तर में विकास हुआ है, रहन सहन बढ़िया बना है, आर्थिक रूप से मजबूत हुए कई राष्ट्र काफ़ी विकसित हो गए, चांद तक हम लोग पहुंच गए। इन सारी प्रक्रिया में क्या हुआ, हम लोग भौतिक रूप से तो काफ़ी आगे बढ़ गए, लेकिन जो हमारे मूल्य थे, जो हमारी नैतिकताएं थी, जो हमारे नैतिक मूल्य थे, जो हमारी संस्कृति है, कहीं ना कहीं वो हमारी प्रगति के साथ में तालमेल नहीं बैठा पाई। जैसे कि मान के चलिए, अगर आपने साइकिल से कार में चलने की प्रक्रिया पूरी कर ली, लेकिन आपके जो समाज है, आपका जो सामाजिक मूल्य हैं, वो इतनी गति से नहीं बदले हैं, तो इसके कारण क्या होता है, अब इस परिभाषा समझते हैं। सामाजिक और सांस्कृतिक जो हमारा बोलते हैं ना विलंबन, वो यही होता है कि जब औद्योगिक विकास के, तकनीकी विकास के साथ जो हमारे मूल्य हैं वो तालमेल नहीं बैठा पाते हैं, तो कहीं ना कहीं हम लोग सांस्कृतिक रूप से पीछे रह जाते हैं। और इस सांस्कृतिक रूप से पीछे रह जाना यानी कि भौतिक प्रगति और सांस्कृतिक और मूल्यों की प्रगति के बीच में जो अंतर आता है, जो कमी रह जाती है, उतार चढ़ाव है, इसे हम लोग बोलते हैं क्या, सामाजिक और सांस्कृतिक विलंबन। डेफिनेशन से आप आराम से इसको समझ जाएंगे। देखते हैं, पिछले एक शताब्दी में हमने भौतिक और तकनीक आयाम जीवन शैली तेजी से विकास की है और हम मानव सभ्यता, यहाँ पे देखते हैं, और हम मानव सभ्यता काफ़ी आगे निकल चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी आगे निकल चुके हैं, पर हम संस्कृति और सामाजिक रूप से जैसे गैर भौतिक पहलू, मूल्य मानदंडों जैसे कि प्रेम, स्वार्थ, आपसी भाईचारा, इस तरह के जो मूल्य हैं, इन मामलों के मामले में हम लोग पीछे रह गए। यही सांस्कृतिक विलंबन, सांस्कृतिक और सामाजिक विलंबन कहलाता है। तो जैसे मैंने आपको बताया दोस्तों कि भौतिक रूप से, तकनीकी रूप से तो हम काफ़ी आगे बढ़ गए, लेकिन जो मानवीय मूल्य थे, जो आपसी भाईचारे की भावना थी, राष्ट्रीयता की भावना थी, इस तरह के जो सामाजिक और सांस्कृतिक मूल्य थे वो कहीं ना कहीं कम होते चले जा रहे हैं। उसमें उस तरह से विकास नहीं हुआ जैसे कि तकनीक में हुआ। तो इस तरह से ये जो आपकी कमी आई है ना, जो खाई सी एक बन गई, एक जो गैप आ गया है, इसे ही बोलते हैं हम लोग सामाजिक और सांस्कृतिक विलंबन। शब्द सांस्कृतिक विलंबन का मतलब है सांस्कृतिक संस्कृति को तकनीक नवाचार के साथ तालमेल करने में समय लगता है, जिसका परिणाम स्वरूप सामाजिक समस्याएं होती हैं। जी हाँ दोस्तों, जब इस तरह की सांस्कृतिक विलंबन होती है तो कई सारी सामाजिक परेशानियां भी होती हैं, वो हम लोग आगे देख सकते हैं, जैसे कि भ्रष्टाचार, जैसे कि आपका आतंकवाद, जैसा कि नैतिकता की कमी, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये डेफिनेशन आपको जब दो नंबर में आए इतना ही आपको लिखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Meaning of equality of education. अब देखेंगे दोस्तों हम लोग meaning of equality of educational opportunity, यानी कि शैक्षणिक अवसरों की समानता का अर्थ। तो यहाँ पे देख लेते हैं दोस्तों, आ, Term equality refer to equal condition in which all person have equal opportunities for development. Equality of educational opportunity does not mean equal equation education for all. ये देखिए बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, आप समझिएगा। ये मैं आपको बिल्कुल भी बताना चाह रहा था कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है कि समानता का अर्थ ये नहीं होता कि आप समझिएगा यहाँ पे ना, equality of educational opportunity does not mean equal education for all. तो इसका अर्थ है, मतलब है कि आप यहाँ भी समझ लीजिएगा कि यहाँ भी समझिए, समानता शब्द से तात्पर्य उन समान परिस्थितियों से है जिसमें सभी व्यक्तियों को विकास के समान अवसर प्रदान होते हैं। यहाँ तक तो समानता शब्द की डेफिनेशन है, यहाँ तक तो इक्वालिटी है, लेकिन इक्वालिटी ऑफ एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी यानी कि शैक्षिक अवसरों की समानता का तात्पर्य कभी समान रूप से नहीं हो सकता। मतलब शैक्षिक अवसरों की समानता का तात्पर्य सभी के लिए समान शिक्षा नहीं, बल्कि प्रत्येक बालक को उसके शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक, नैतिक परिस्थितियों के अनुसार शिक्षा प्रदान करना। इसका तात्पर्य है कि राज्य द्वारा यानी कि राज्य सरकार, केंद्र सरकार द्वारा, अभी यहाँ पे देखते हैं यहाँ क्वेश्चन को, व्यक्तियों को शिक्षा के संदर्भ में जाति, रूप, रंग, प्रांतीयता व भाषा, धर्म के आदि के आधार पर कोई भेदभाव न करते हुए सबको समान अवसर देना है। मतलब ये कि शिक्षा के जो आपके समानता की बात हो रही है, शैक्षिक अवसरों की समानता का मतलब ये होता है कि हर एक आदमी को शिक्षा के अवसर देने। ऐसा मतलब ये नहीं है कि अगर क्लास वन में बच्चा पढ़ रहा है उसमें जो भी चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं वो हर एक बच्चे को पढ़ाई जाए। शिक्षा के अवसरों के समानता का अर्थ ये होता है कि बच्चे की जैसी परिस्थिति है, अब मान के चलिए एक बच्चा जो मानसिक रूप से विकलांग है, अगर आप उसको भी एक ही क्लास में रख दें और आप बोले कि मैंने इसको शिक्षा के समान अवसर दे दिए, तो क्या वास्तव में सही है? बिल्कुल भी नहीं सही है। तो शिक्षा के अवसरों की समानता का मतलब ये होता है कि जिस व्यक्ति की जैसी परिस्थिति है उसको उसके अनुसार शिक्षा। अगर एक बच्चा दस दिन में किसी चीज़ को पढ़ पाता है क्योंकि वो मानसिक रूप से थोड़ा सा आप क्या बोल सकते हैं कमज़ोर है, तो उसको दस दिन में पढ़ाया जाए, और अगर बच्चे आपके कोई दो दिन में पढ़ पाता है तो उसे दो दिन में पढ़ाया जाए। ये होता है शैक्षिक अवसरों की समानता। तो इस तरह से आपको इसको लिखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Globalisation and objective of education, वैश्वीकरण और शिक्षा के उद्देश्य। तो यहाँ पे काफ़ी पॉइंट अच्छे अच्छे हैं, इंग्लिश वाले भी आप देख लीजिए, समझ जाएंगे। Leading to increase emphasis on internal internationalisation of this subject included in course of study in school. मतलब कि जो ग्लोबलाइजेशन और शिक्षा के बीच में जो शिक्षा के उद्देश्य हैं, इसमें जो संबंध है वो ये है कि देखिए ग्लोबलाइजेशन बढ़ने से क्या हुआ है कि जो शिक्षा है उसका आपका ना वैश्वीकरण हो गया, इंटरनेशनलाइजेशन हो गया। और उससे हुआ क्या है कि जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है वो भी अब हमारे स्कूलों में भी, आपके स्कूलों में भी पढ़ाए जाने लगे। भारत में ऐसे बहुत सारे सब्जेक्ट जैसे कि डेटा साइंस, कंप्यूटर साइंस में बहुत सारी नई नई चीज़ें आ गई हैं जो पहले भारत में नहीं पढ़ाई जाती थी, लेकिन क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय विकास के कारण और अंतर्राष्ट्रीय विकास के साथ तालमेल बैठाने के लिए हमें इन सारी चीज़ों को पढ़ना पड़ता है, सीखना पड़ता है, इसलिए ग्लोबलाइजेशन के प्रभाव के कारण जो भारत की जो शिक्षा पद्धति थी, जो उसके उद्देश्य थे, उसमें बदलाव किया गया है और वैसे तत्वों को शामिल किया गया है जो कि हमें अंतर्राष्ट्रीय बनने में मदद करती हैं, अंतर्राष्ट्रीयता की ओर हमें बढ़ने में सहायता करती हैं।
दूसरा है, आप देख लीजिए, it also creates opportunity for new partnership. मतलब इससे क्या होता है कि हमें, अब चलिए आपको मैं दिखाता चलता हूँ, हिंदी में भी देख लीजिए आप यहाँ पे। चलिए, स्कूल में अध्ययन के पाठ्यक्रम में शामिल विषयों के अंतर्राष्ट्रीयकरण पर जोर देना। तो आप पहला पॉइंट तो समझ ही गए होंगे दोस्तों। दूसरा पॉइंट लेते हैं, यह दुनिया भर में एजेंसियों यानी कि ऑर्गेनाइजेशन संस्थाओं के साथ अनुसंधान शिक्षण में नई भागीदारी के अवसरों को भी पैदा करता है। तो ये आप समझ गए कि भारत का छात्र आज हार्वर्ड में जाकर, आपका मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट में जाकर पढ़ता है, आपके विश्व के जो भी बेहतरीन कॉलेजेस है वहाँ जाकर अनुसंधान करता है, रिसर्च करता है, पीएचडी करता है, और भारत के बहुत सारे शिक्षण शास्त्री जो है वहाँ जाकर आपके शिक्षण का कार्य भी कर रहे हैं। तो इससे क्या हुआ, ये अवसर प्रदान करता है। अंतर्राष्ट्रीय जो आपका हुआ है, ग्लोबलाइजेशन जो हुआ है, अंतर्राष्ट्रीयकरण, ये हमें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अवसर प्रदान करता है जो कि पहले संभव नहीं था। तो ये शिक्षा के उद्देश्यों को पूरा करता है कि हम एक जो बोलते हैं ना वसुधैव कुटुंबकम, यानी कि अब कोई बाउंड्री नहीं रह गई है आपके लिए। अब भारत का व्यक्ति भी या किसी और देश का व्यक्ति भी हमारे देश में आ सकता, हम किसी और के पास जा सकते। और ये शिक्षा के महत्वपूर्ण उद्देश्यों में से एक बात है कि सबके साथ समानता हो, सबको समान अवसर मिले, चाहे वो शिक्षा का हो, चाहे वो आपके अनुसंधान का हो, या फिर आर्थिक या सामाजिक रूप से। आगे बढ़ते हैं, ज्ञान आधारित वैश्विक अर्थव्यवस्था में प्रतिस्पर्धा करने के लिए आवश्यक क्षमताओं का निर्माण करना, साझा और लागू करना, यानी कि जो नॉलेज है आपके पास में, जो चीज़ें आप सीखें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, अगर आपको कंपटीशन करना है, अगर भारत को जापान जैसा बनना, अमेरिका जैसा बनना, तो हमें अपनी शिक्षा को भी इस लेवल तक लेके जाना पड़ेगा। तो उसके लिए हम जो ज्ञान का आदान प्रदान करते हैं, जो क्षमताएं हमने की हैं उसका निर्माण करते हैं, बाहर से ग्लोबलाइजेशन की वजह से जो भी अच्छी चीज़ें हम सीखते हैं हम अपने में उसको आत्मसात करते हैं, अपने में इंक्लूड करते हैं और अपना ग्रोथ करते हैं। तो इस तरह से आगे बढ़ने के लिए वैश्विक अर्थव्यवस्था में हम अपने आप को प्रतिस्पर्धा में शामिल करने के लिए कंपटीशन में भाग लें, हम उस कंपटीशन में आगे निकल पाएँ। जैसे कि इंडिया और चाइना का होता है कि कौन आगे, तो इसके लिए हमें क्या जरूरत है, टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाना पड़ेगा। टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो ग्लोबल स्टैंडर्ड चल रहा है उसको भारत में लाना पड़ेगा। विश्व स्तरीय बुनियादी ढांचा और सीमा पर ज्ञान साझा करना, यानी कि जो शिक्षा के दौरान जो चीज़ें सीखी जाती हैं, जो सिखाई जाती हैं अंतर्राष्ट्रीय, मान के चले अमेरिका में कुछ रिसर्च हुआ है तो भारत के साथ साझा करें, भारत में जो चीज़ें रिसर्च हुई हैं वो भारत अमेरिका और अन्य राष्ट्रों के साथ साझा करे। इससे क्या होता है, सभी का सर्वांगीण विकास होता है, सबको एक साथ लाभ मिलता है। इसका मतलब ये नहीं कि अगर अमेरिका में किसी वैज्ञानिक ने किसी चीज़ को खोज लिया है तो उसका लाभ सिर्फ अमेरिका वासियों को ही मिलेगा। तो वैश्वीकरण का ये बहुत ही बड़ा फायदा है। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। आ, दुनिया भर में उस संस्कृति को समझने का अवसर। अब देखिए वैश्वीकरण से एक फ़ायदा और होता है कि जब हम देश के विदेश में अलग-अलग जगहों पे जाते हैं तो अलग-अलग लोगों से मिलते हैं, उनके संस्कृति, उनके शैक्षणिक प्रक्रियाओं से परिचित होते हैं, उससे हमें बहुत लाभ मिलता है। उससे हमारे सामाजिक, सांस्कृतिक, शैक्षणिक हर एक स्तर पर लाभ मिलता है। तो इसलिए ग्लोबलाइजेशन यानी कि वैश्वीकरण जो है शिक्षा के उद्देश्यों को पूरा करने में हर तरह से सार्थक है। चलिए अगला प्रश्न ले लेते हैं, प्रश्न संख्या नौ, और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, रिपीटेड क्वेश्चन है कि पहले हम देखेंगे कि राष्ट्रीयता क्या है, what is national integration, राष्ट्रीय एकता क्या है।
National integration is the bond and togetherness between people regardless of their caste, creed, देखिए caste, creed, religion, gender. It is the feeling of oneness, मतलब बनने, आ, एक एकत्व का, brotherhood, social unity under one community, society in a country. National integration helps to keep the country unified and strong from strong from within despite the diversity. बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों, इसको हम लोग समझते हैं। देखिए आप हिंदी में भी समझ लेते हैं इसको कि राष्ट्रीयता, राष्ट्रीयता जो है एकता भावना की जो है हमारे अंदर, जो राष्ट्रीयता की भावना है हमारे अंदर, वो लोगों के बीच जाति, पंथ, धर्म या लिंग की परवाह किए बिना बंधुत्व और एकजुटता लाती है। जी हाँ दोस्तों, बिना किसी भेदभाव के राष्ट्रीयता की भावना एक ऐसी भावना है जो हमें आपस में जोड़ती है, आपस में भाईचारे को बढ़ाती है। साथ ही साथ यह एक देश में समुदाय और समाज के तहत, मतलब जो हमारे देश में आपको पता है कि इतनी विविधता है, इतने धर्म, इतने समुदाय, इतनी भाषाएं बोली जाती है, जो इतनी विविधता है उसके बावजूद भी ये राष्ट्रीयता की जो भावना है, राष्ट्र प्रेम की जो भावना होती है, ये सबको एक साथ लाने में बहुत बड़ा रोल निभाती है, बहुत बड़ा योगदान देती है। राष्ट्रीयता की भावना की वजह से राष्ट्रीय एकता, भाईचारे और सामाजिक एकता की भावना का विकास होता है। राष्ट्रीय एकता विविधताओं के बावजूद देश को भीतर से एकीकृत करता है और मजबूत रखने में मदद करता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों राष्ट्रीयता की भावना यानी कि राष्ट्रीयता क्या है, इसकी परिभाषा आप अच्छे से समझ गए होंगे। आपको अपनी परीक्षा में मात्र इतना ही लिखना है, इससे ज़्यादा नहीं लिखना है, जब दो नंबर के प्रश्न आए तब। चलिए आखिरी प्रश्न देख लेते हैं। आखिरी प्रश्न क्या है? What is the importance of national integration? राष्ट्रीय एकता की आवश्यकता क्या है? अभी पहला पॉइंट लिखते हैं कि national integration plays a dynamic role in making the country as one. देखिए राष्ट्रीय एकता की फायदा ये है आपका। It unifies unite every society, every section of the society. मतलब राष्ट्रीयता की भावना क्या करती है, समाज को जोड़े रखती है, पहली बात तो हर एक वर्ग को। It helps in providing equal opportunity for each citizen. जो नेशनल इंटीग्रेशन होता है क्या करता है, समाज के हर एक वर्ग को जोड़ के रखता है और जिसकी वजह से समाज के हर एक वर्ग को समान अधिकार प्राप्त हो, चाहे वो शैक्षणिक हो, आर्थिक हो, सामाजिक हो या मनोवैज्ञानिक हो। हर एक जो चीज़ें उपलब्ध हैं वो हर एक समाज के नागरिक के लिए, हर एक राष्ट्र के नागरिक के लिए समान रूप से उपलब्ध होती है। It offer equal platform in terms of social, cultural and economic development. National integration also help to unite minorities as well as give them the freedom to live their life in their way, own way without any interference. मतलब कि अगर कुछ लोग आपके, आप बोल सकते हैं अल्पसंख्यक वर्ग है, जैसे कि भारत में आपको मुस्लिम है, जैन है, सिंधी, पारसी, आपके और भी जो धार्मिक या बोल सकते हैं कल्चरल रूप से जो माइनॉरिटीज़ है, ये नेशनल इंटीग्रेशन की जो भावना है, राष्ट्रीय एकता की भावना है, जो राष्ट्रीयता की भावना है, ये आपको जो है ऐसे लोगों को अवसर प्रदान करती है, ऐसे लोगों को सुरक्षा प्रदान करती है कि आप अपनी मान्यताओं को अपने आधार पर जिएं, आप उनका पालन करें, उनका अनुसरण करें।
चलिए हिंदी में भी देख लेते हैं इसको। राष्ट्रीयता की भावना को पहले फटाफट। राष्ट्रीय एकता को देश एक बनाने में गतिशील भूमिका निभाती है। यह समाज के हर वर्ग को एक करता है, प्रत्येक नागरिक को समान अवसर प्रदान करने में मदद करता है। यह सामाजिक, सांस्कृतिक एवं आर्थिक विकास के मामलों में भी एक समान मंच प्रदान करता है। राष्ट्रीय एकता अल्पसंख्यकों को एकजुट करके साथ साथ उन्हें बिना किसी हस्तक्षेप के अपने तरीके से जीवन जीने की आज़ादी भी देता है। और राष्ट्रीयता यानी देश के विकास के लिए राष्ट्रीयता, राष्ट्रीय एकता भी जरूरी है, क्योंकि राष्ट्रीय एकता वाला देश हमेशा फलता और फूलता है। जी हाँ दोस्तों, अगर देश में लड़ाई नहीं है, अंतःकलह नहीं है, किसी प्रकार का मतभेद नहीं है, तो वो देश जल्दी विकसित होता अपितु या in comparison to other countries जहाँ की आपके लड़ाई झगड़ा है, इंटरनल क्राइसिस है, जहाँ पे सिविल वॉर है, तो आप देख सकते हैं वैसे राष्ट्रों को और भारत जैसे राष्ट्रों को या अमेरिका जैसे राष्ट्रों को। तो जहाँ पे शांति है, जहाँ पे राष्ट्रीयता की भावना प्रबल है, वहाँ विकास भी प्रबल और तेज है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं मदद कर रहे होंगे। आगे भी ऐसे क्वेश्चन के सॉल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड करूँगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। आगे मैं आपको अब जितने भी ईयर के क्वेश्चन हैं वो आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो में इसी तरह से बने रहें, आगे देखते रहें वीडियोस को। और वीडियो देखने के लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए आपको करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। तैयारी में लगे रहिए, ऑल द बेस्ट।